तो पिछले Part में हमने देखा था कि जिंग को एक बड़ा सा घर मिल चुका था, साथ ही वहाँ उसे अपने कुछ पुराने दोस्त और डिसिपल्स भी मिलते हैं। मगर फिर इसके बाद उन्हें पता चलता है कि किसी दूसरे माउंटेन ने उनके जियानो माउंटेन पर हमला कर दिया था। वैसे इस माउंटेन का नाम इमेजरेबल माउंटेन था, लेकिन इसे चाइनीज में वुलियांग माउंटेन प्रोनाउंस किया जाता है। वैसे वो आप छोटी सी गलती समझकर माफ कर दीजिएगा। तो अब इस Part की स्टार्टिंग में पिछले Part के आगे से ही होती है। हम देखते हैं कि जब वो वुलियांग माउंटेन के एल्डर जिंग पर अपने डिवाइन पाम से अटैक करते हैं तो तभी जिंग अपने हाथ से उस अटैक को रोकने की कोशिश करता है। वैसे अभी वो अपनी पूरी एनर्जी लगा रहा था, लेकिन फिर भी वो उस अटैक को नहीं रोक पा रहा था। तो अब ये चीज देखकर शियोन समझदारी दिखाता है। दरअसल वो तुरंत ही जिंग को अपनी एनर्जी देने के लिए आगे बढ़ने लगता है, मगर फिर उसको देखते हुए बाकी सभी डिसिपल्स भी सेम शियोन की तरह जिंग को अपनी एनर्जी देने लगते हैं। इसके बाद अब वो अपनी एनर्जी से जिंग की पावर पहले से बढ़ाने लगी थी, साथ ही धीरे धीरे एनर्जी बढ़ते बढ़ते वो उस एल्डर के अटैक पर भी भारी पड़ना स्टार्ट हो गई थी। वो पाम अटैक अब जिंग को नहीं दबा पा रहा था, बल्कि वो ऊपर उठने लगा था। मगर अब ये चीज देखकर वुलियांग माउंटेन के एल्डर अपनी पावर को भी बढ़ा देते हैं, जिसके बाद वो पाम अटैक और भी ज्यादा पावरफुल हो जाता है। साथ ही अब उसे झेल पाना जिंग और बाकी सभी डिसिपल्स के लिए भी कठिन हो रहा था, लेकिन फिर जिंग अपनी पूरी पावर लगाता है और इससे वो पाम अटैक वहीं डिस्ट्रॉय हो जाता है। मगर अब इतनी ज्यादा पावर लगाने के कारण जिंग के मुंह से खून निकलने लगा था, साथ ही वो बहुत भी थक चुका था। तो अब अपने अटैक को इस तरह से डिस्ट्रॉय होता देख वुलियांग माउंटेन के एल्डर कहते हैं कि सच में तुम कमाल हो, क्योंकि मुझे उम्मीद नहीं थी कि जियानो माउंटेन में कोई मेरे अटैक को इस तरह से डिस्ट्रॉय कर सकता है। लेकिन इसके बाद वही एल्डर कहते हैं कि तुमने मेरे इस अटैक को तो रोक लिया, लेकिन अगले अटैक से तुम बिल्कुल नहीं बच पाओगे। और फिर इतना कहते ही वो अपनी वुलियांग लाइटनिंग से एक फॉर्मेशन रेडी करने लगते हैं। इसमें पहले एक थंडर लाइट आसमान की तरफ जाती है, जिसके बाद वहाँ थंडर क्लाउड्स बनने लगते हैं और अब इस सब के बाद वहाँ एक फॉर्मेशन बाहर निकल कर आता है। ये फॉर्मेशन वुलियांग माउंटेन का एक स्पेशल प्रेशर फॉर्मेशन था और अब उस फॉर्मेशन में बहुत सारी प्रेशर वेव्स निकलने लगती हैं। अब इन प्रेशर वेव्स से जिंग को बहुत ज्यादा फर्क पड़ रहा था। वैसे इस प्रेशर फॉर्मेशन की वेव्स बिल्कुल वैसी ही थी जैसे कि कुछ पार्ट्स पहले इमॉर्टल लॉर्ड के बनाए फॉर्मेशन में थी, मगर अब जिंग अपनी पावर को बढ़ाने चालू करता है, लेकिन फिर भी उसके पास अभी इतनी पावर नहीं थी कि वो उस फॉर्मेशन को रोक पाए। इसीलिए अब वो अपने डिवाइन ब्लड की पावर का यूज करता है। तो इसके बाद हम देखते हैं कि इस फॉर्मेशन के प्रेशर वेव्स अब जिंग का कुछ नहीं कर पा रही थी, पर अब ये देखकर सामने उस वुलियांग माउंटेन का एल्डर तुरंत ही उस फॉर्मेशन से थंडर स्ट्राइक निकालकर जिंग की तरफ अटैक कर देता है। मगर यहाँ जिंग अब प्रेशर वेव्स के साथ साथ सेम टाइम पर उन थंडर स्ट्राइक्स को भी रोकने की कोशिश करता है, जिसके बाद जिंग को थोड़ा गुस्सा भी आने लगा था। तो अब जिंग एक बार फिर अपनी पावर बढ़ाता है, जिसके बाद पहले तो वो उन थंडर स्ट्राइक को रोकता है, जिससे वहाँ एक बहुत तेज ब्लास्ट होता है। और फिर इसके बाद हम देखते हैं कि जिंग बहुत ज्यादा तेजी के साथ सीधे ही उस फॉर्मेशन की तरफ निकल पड़ता है। तो अब उस फॉर्मेशन को डिस्ट्रॉय करने के बाद जिंग सीधा अपने रास्ते उस एल्डर की तरफ मोड़ लेता है और अब जिंग को अपनी तरफ आते देख वो एल्डर तुरंत ही फिर से अपना बिग पाम अटैक जिंग की तरफ कर देता है, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं होता क्योंकि जिंग बहुत स्पीड में था और अब उसने एक बार उस पाम को रोक लिया था।
इसलिए अब फिर से उस पाम को रोकना कोई बड़ी बात नहीं थी। अब अपने अटैक को भी डिस्ट्रॉय होते हुए देख अब एल्डर खुद वन वन साइड फाइट के लिए आगे आते हैं। अब उन दोनों के बीच आसमान में बहुत देर तक फाइट चलती है, जिसमें दोनों ही एक दूसरे पर बराबर भारी पड़ रहे थे। अब कुछ देर बाद वो दोनों रुकते हैं और वुलियांग माउंटेन के वो एल्डर कहते हैं कि अगर ये लड़ाई इस तरह चलती रही तो ये कभी खत्म नहीं होगी। और अब इतना कहकर वो अपनी एनर्जी रिलीज करते हैं और फिर अपनी पूरी एनर्जी को अपने हाथ में फोकस कर कर जिंग की तरफ अटैक करते हैं। अब यहाँ जिंग भी अपनी डिवाइन ब्लड की पावर को यूज करता है, इससे उन एल्डर के अटैक का कोई असर जिंग पर नहीं होता। साथ ही उसने उन एल्डर के अटैक को बड़े ही आसानी से खत्म कर दिया था। अब इससे जो एनर्जी निकलती है वो बहुत ज्यादा पावरफुल थी, यहाँ तक कि बाकी सभी डिसिपल्स और शियोन भी उसे दूर खिसक गए थे। मगर इधर उस अटैक को रोकते ही तुरंत सीधा एल्डर की तरफ आगे बढ़ जाता है। उसकी स्पीड बहुत ज्यादा तेज थी और वो एल्डर के पास पहुंचकर सीधे उन्हें पंच कर देता है। ये पंच जिंग ने अपनी पूरी ताकत से किया था, इसकी वजह से वो एल्डर सीधे जाकर एक बड़ी चट्टान से टकरा जाते हैं। साथ ही इससे उन्हें बहुत ज्यादा चोट भी आई थी। अब वो दोनों धोखेबाज मास्टर्स एल्डर के पास आते हैं और उनसे पूछते हैं कि आप ठीक तो हो, जिस पर वो एल्डर बहुत गुस्से में कहते हैं कि हाँ मैं ठीक हूँ। और साथ ही अब एल्डर ये भी कहता है कि जिंग मैंने तुम्हें कुछ ज्यादा ही कमजोर समझ लिया था। और अब इतना कहकर वो फिर से जिंग की तरफ अटैक करने आगे बढ़ जाते हैं, मगर इस तरह जिंग के चेहरे पर एक स्माइल थी। साथ ही वो फिर से पहले जैसे तेजी से एल्डर की तरफ बढ़ता है और एक बार फिर उनको पंच कर कर बहुत दूर फेंक देता है। इसके बाद अब वो धोखेबाज मास्टर्स एल्डर को संभालते हैं और अभी इसी तरह जियानो के सभी ओल्ड डेसिपल जिंग की पावर देखकर बहुत ज्यादा शौक थे। साथ ही वो घर दिखाने वाला एक डेसिपल कहता है कि चीफ डेसिपल ने वुलियांग माउंटेन के इतने बड़े एल्डर को इतने आसानी से कैसे हरा दिया। लेकिन अब इस पर शियोन कहता है कि मुझे पहले ही पता था कि जिंग बहुत ताकतवर है। अब इस सब के बाद जिंग उन एल्डर से कहता है कि तुमने अपने आप को कुछ ज्यादा ही ताकतवर समझ रखा है। साथ ही इसके बाद जिंग उन एल्डर के साथ आए सभी लोगों को भी चैलेंज देता है कि अगर कोई और है जो उससे लड़ना चाहता है तो लड़ सकता है, उसे कोई दिक्कत नहीं है। मगर तभी हम देखते हैं कि वहाँ पर अचानक से ही किसी के हंसने की बहुत तेज आवाज आने लगती है। इसके बाद वहाँ सामने एक पोर्टल ओपन होता है। इस पोर्टल से एक आदमी निकलकर बाहर आता है। वैसे इस आदमी को वुलियांग माउंटेन के सभी लोग इमॉर्टल लॉर्ड कहकर बुला रहे थे। दरअसल जैसे हमारे जियानो माउंटेन के इमॉर्टल लॉर्ड मास्टर यू है, वैसे ही वहाँ का इमॉर्टल लॉर्ड ये आदमी है। अब ये यहाँ आकर कहता है कि कमाल है, तुमने तो बहुत हिम्मत है जो तुम वुलियांग माउंटेन से पंगा ले रहे हो। साथ ही इसके बाद अब वो एल्डर और धोखेबाज मास्टर्स कहने लगते हैं कि प्लीज इमॉर्टल लॉर्ड हमारे ऊपर दया कीजिए और हमें जस्टिस दिलाइए। अब उनकी बात सुनकर वो इमॉर्टल लॉर्ड अपनी कुछ पावर को अपने हाथ में कंसंट्रेट करता है और सीधे ही जिंग की तरफ अटैक कर देता है। वैसे ये अटैक इतना पावरफुल था कि वहाँ पर बहुत तेज ब्लास्ट होता है, जिसकी वजह से चारों तरफ व्हाइट लाइट फैल गई थी। मगर हम देखते हैं कि जिंग को कुछ भी नहीं हुआ था क्योंकि मास्टर यू पहले ही वहाँ पर आ चुके थे। साथ ही उन्होंने एक बैरियर बनाकर उस अटैक को भी अकेले ही रोक दिया था। अब इसके बाद मास्टर यू कहते हैं कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे ही माउंटेन में आकर मेरे ही डेसिपल को चोट पहुंचाने की। जिस पर सामने खड़ा वो इमॉर्टल लॉर्ड कहता है कि तुम जरूरी जियानो माउंटेन के नए इमॉर्टल लॉर्ड होगे। जिस पर मास्टर यू से कहते हैं कि हाँ तुमने सही पहचाना। अब इमॉर्टल लॉर्ड मास्टर यू से पूछता है कि क्या तुम्हारे जियानो माउंटेन में कोई भी आदमी चलते फिरते इमॉर्टल लॉर्ड बन सकता है? तो अब उसकी बात सुनकर मास्टर यू को थोड़ा गुस्सा आ जाता है। वो कहते हैं कि ये पुराने माउंटेन नहीं है जहाँ तुम आकर किसी को भी कुछ भी कह दोगे और बिना उसकी कीमत चुकाए वापस चले जाओगे। साथ ही अब वो वुलियांग माउंटेन के इमॉर्टल लॉर्ड को चैलेंज कर रहे थे। इसके बाद हम देखते हैं कि वो वुलियांग माउंटेन का इमॉर्टल लॉर्ड लड़ाई के लिए पूरी तरह से तैयार था और यहाँ मास्टर यू भी अपनी एनर्जी कंसंट्रेट कर कर पूरी तरह से तैयार थी। साथ ही इसके बाद अब वो इमॉर्टल लॉर्ड कहता है कि मैं भी तो देखूं कि आखिर जियानो माउंटेन के नए मॉडल में कितनी पावर है। और अब इसके बाद वो अपने स्लैश से मास्टर यू की तरफ अटैक करते हैं। साथ ही अब यहाँ मास्टर यू अपने एनर्जी से अटैक करते हैं, मगर इन दोनों अटैक्स की एनर्जी इतनी ज्यादा पावरफुल थी और इतनी ज्यादा हाईली कंप्रेस्ड थी कि जब वो अटैक्स एक दूसरे से टकराते हैं तो इससे उन दोनों ही अटैक्स की एनर्जी एक साथ एक्सट्रैक्ट होने लगती है। और अब इसकी वजह से वहां पर एनर्जी का फ्लो बहुत ज्यादा बढ़ गया था। ये एनर्जी इतनी ज्यादा की स्पीड में फ्लो हो रही थी कि वहां पर खड़े हुए सभी वुलियांग माउंटेन के डेसिपल पहले ही दूर फेंक जाते हैं। साथ ही इसके बाद वो एल्डर भी कुछ देर सहन नहीं कर पाता और दूर फेंक जाते हैं। ऐसे इस वक्त जियानो माउंटेन के डेसिपल्स भी पहले ही दूर फेंक गए थे और उसके बाद शियोन भी कुछ देर में ही दूर फेंक जाता है। वैसे ही एनर्जी की वेव्स इतनी स्ट्रॉन्ग थी कि यहाँ जिंग भी इस एनर्जी को पूरी तरह से सह नहीं पा रहा था। इसके बाद हमारा ध्यान जाता है मास्टर यू पर, तो हम देखते हैं कि उनकी एनर्जी अब बहुत कम बची है। साथ ही अभी वो सामने इमॉर्टल लॉर्ड की तरफ देख रहे थे क्योंकि इमॉर्टल लॉर्ड्स को इस अटैक के बाद भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा था, बल्कि यहाँ मास्टर यू पूरी तरह से रिकवर तक नहीं हो पाए थे। इसी कारण वो अपनी पूरी एनर्जी का यूज नहीं कर पा रहे थे। अब जिंग मास्टर यू पास आते हैं और उन्हें संभालते हैं। साथ ही अब वो उनसे पूछता है कि मास्टर आप ठीक तो हो ना, जिस पर मास्टर यू वही सेम बात जिंग को बताते हैं कि उनकी एनर्जी अभी पूरी तरीके से रिकवर नहीं हुई है। पर अब वो जिंग से कहते हैं कि उन्हें नहीं लगता कि वो वुलियांग माउंटेन के इमॉर्टल लॉर्ड को हरा पाएंगे। और अब इसके बाद जिंग और मास्टर यू उस इमॉर्टल लॉर्ड की तरफ देखने लगते हैं क्योंकि यहाँ ये इमॉर्टल लॉर्ड इस वक्त सभी वुलियांग माउंटेन वालों को कह रहा था कि आज हमें जियानो माउंटेन को खत्म करना है और साथ ही वो सभी को ऑर्डर देता है कि यहाँ पर जितने भी लोग हैं उन सभी को खत्म कर दो। इसके बाद अब वो सभी लोग उसकी बात पर हाँ करते हैं, मगर अभी इसी के साथ ये Part यहीं पे खत्म हो जाता है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक कर देना और अगर आप नए हो चैनल पे तो प्लीज इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा अगले वीडियो के लिए।